मद्ध प्रदेश की राजधानी भुपाल में एक बड़ा ही अजीबोगरी मामला सामने आया है जहां एक शक्स कच्छा छोटा सिलने को लेकर दरजी के खिलाफ ठाने पहुँच गया और केस दरज कराया है ठाने पहुँचे शक्स ने आरोप लगाया है कि उसने दरजी को दो मीटर कपड़ा दिया था फिर भी दरजी ने उसका कच्छा छोटा सिल दिया युवक ने पुलिस से कहा कि जब वो कच्छा बड़ा करवाने के लिए दरजी के पास गया तो उसने बड़ा करने से मना कर दिया टेलर के मना करने के बाद शक्स सीधे हवीव कर ठाने पहुँच गया और पुलिस को पूरी कहानी बताई और फिर केस दरज हुआ कच्छा सिलने के लिए दिया लेकिन उसने कच्छा छोटा सिल दिया दुबे ने पुलिस को लिखा है कि उसके शिकायत के आविदरंद को सुईकार किया जाए और टेलर के खिलाफ कानूनी कारवाई की जाए क्या है पूरा मामला यह कपड़े का है कपड़े वो बोल यह द किसमे पहले यह बोलै की खिल नहीं था इसमें प्रैना आइ नहीं है यह कच्छा छोटा सिलाय आपने खाने में शिकाद पर ये क्या मामलाatar mother अधाला नहीं था यह दो मीधर का हं कच्छे लेके कपड़ा आये थे दुकान से मतलब वो जो गच्छे से था तो दो मीटर का कटाये थे दुकान वालों से गच्छा पता नहीं कितने का होगा बहुत बड़ा गच्छा था उसके पास दुकान वालों के पास उसमें मैंने कटाया था दो मीटर एक एक मीटर में चटड़ी तो प्रयाब तो हो जाएगी हमारे लिए विकिन छोती हो गई, छोती कर दिया बोला ये कपड़ा ही तुम्हारा इतना था दो मीटर में दो कच्छी शिलवाई थे दो मीटर था ना ये तो दो छटड़ी च्याई है दो बना दिया है ये अब उनों छोटी है यह कहितार की है, समस्या ही है, कपड़ा पूरा था? कि अधिक है, और उफर चकी की दुपान है, कितने पेसे लिए उनने सी रही है, उनने सी रही है, यह उनन को बनाए उस दिन गोरा नारा चले जाओ दूसरे जगा बना लेना, जब पिन नारा उसी 70 रुपे में बनाना चाहिए उसको, जब आपने का यह छोटा है यह उस दिन तो यहां था राजisen डाहि बाता GUY शुकारण के लिए स्विए को ऐसरे बादा ही जा कॉझेक करें धृध्याटार वहां। अलुरों क्यों अरे पेष्ट खीज़े हैं मी हृध विम्ने गाई॥ झाल झाल